Hello everyone, welcome to Affairs with Business. आज के सेशन में आप सभी लोगों का स्वागत है। ये हम लोगों की financial management के MCQ सीरीज की पार्ट नंबर थ्री है, मतलब क्लास थ्री है। इससे पहले हम इस सीरीज की दो क्लासेस ऑलरेडी कर चुके हैं और आज की क्लास के जो हमारे टॉपिक्स रहने वाले हैं, इससे पहले हम काफ़ी टॉपिक्स कवर कर चुके हैं। Time value of money, introduction, capital structure, cost of capital, capital budgeting. आज की क्लास में हम लोग मेनली जो क्वेश्चंस करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं डिविडेंड डिसीजन टॉपिक से, लिवरेज से और वर्किंग कैपिटल से। क्लियर है? बस इन्हीं तीन टॉपिक से आज की क्लास में हमारे क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो क्लास को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वो सभी स्टूडेंट्स जो Jharkhand PGT Commerce या MPPSC Assistant Professor एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों के लिए हमारे ऐप पर कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है आपके डिटेल्ड आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, जिसमें आपको कंप्लीट रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल जाएंगे। CA NET JRF qualified teachers से आपको क्लासेस मिलेंगी, प्रैक्टिस के लिए आपके पास MCQ सेशंस होंगे, पीडीएफ आपको प्रिंटेबल फॉर्मेट्स में मिलेंगे हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में, और साथ ही में मॉक टेस्ट आप लोगों के लिए <clears throat> क्विजेस के साथ अवेलेबल होंगे। तो सभी स्टूडेंट्स जो कंप्लीट कोर्स को परचेज करना चाहते हैं, आप हमारे ऐप पर जाकर कोर्स को परचेज कर सकते हो। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। ठीक है, चलिए तो क्लास शुरू करते हैं बिना टाइम को वेस्ट करते हुए। बिल्कुल सबसे पहला क्वेश्चन है आज की क्लास का हमारा, वो है the term leverage in general refers to a. सबसे पहला क्वेश्चन यही है कि जो लिवरेज है, लिवरेज का मतलब क्या है। ठीक है, और मैंने ये देखा है कि स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा काफ़ी बार लिवरेज पढ़ लेते हैं, मगर स्टिल उनको लिवरेज का क्या मतलब है वो अभी तक क्लियर नहीं होता है। देखो, आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से लिवरेज का मतलब क्या है। रिलेशनशिप बिटवीन फिक्स्ड कॉस्ट या फिर प्रॉफिट, या फिर relationship between sales and fixed cost, या फिर relationship between two inter related variables, या फिर relationship between two unrelated variables. देखो, लिवरेज जो टर्म है वो financial management ने बोरो किया है, किससे? फिजिक्स से बोरो किया है। ठीक है, किससे बोरो किया है? फिजिक्स से बोरो किया है। इसमें क्या होता है, इसमें कहा जाता है कि लिवर की हेल्प से, लिवर होता है उसकी हेल्प से काफी बड़ा जो भी सामान होता है उसको फोर्स करना, मतलब थोड़ा सा एक जो बंदा है वो थोड़ा सा ही फोर्स लगाता है, ठीक है, इतने बड़े अमाउंट ऑफ सामान को पुश करने के लिए थोड़ा सा फोर्स लगाता है और ग्रेटर बेनिफिट्स, ज्यादा बेनिफिट्स लेता है।
ठीक है, तो इसका क्या मतलब है कि अगर वो अपने हाथों को यूज करेगा, ठीक है, अपना ही फोर्स लगाएगा तो बहुत ज्यादा फोर्स लगेगा, मगर with the help of lever वो क्या कर पा रहा है, इतने बड़े सामान को, इतने ज्यादा सामान को वो आसानी से मूव कर पा रहा है, मतलब कम फोर्स लगा के ज्यादा बेनिफिट उसको मिल रहा है। तो यही टर्म जब लिवरेज में यूज हुआ तो कहा गया कि अगर उसको कोई बिजनेस स्टार्ट करना है या फिर डेली उसके लिए भी चाहिए, तो अगर वो सारा का सारा पैसा अपना ही लगाएगा तो उसके ऊपर बहुत फोर्स, बहुत क्या आ जाएगा, प्रेशर आ जाएगा, और हो सकता है वो सारा पैसा अपने आप अरेंज कर भी ना सके। तो क्या क्या होता है, डेट। क्या बात होती है, डेट की। मतलब वो जब बाहर से बोरो कर लेगा पैसा, यहाँ पे डेट क्या यूज हो रहा है, एज अ लिवर, मतलब उसने उसकी हेल्प ली, क्या करने के लिए, ग्रेटर बेनिफिट्स के लिए, ताकि वो ज्यादा से ज्यादा रिटर्न कमा सके। पैसा आएगा कंपनी में लगाने के लिए तभी तो वो रिटर्न कमा पाएगा अपने इन्वेस्टमेंट पर। ज्यादा से ज्यादा रिटर्न कमाने के लिए, ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट अवेल करने के लिए उसने क्या किया, बाहर से बोरो किया। तो लिवरेज क्या होता है, किसी भी कंपनी की डेट टेकिंग कैपेसिटी को बताता है कि कितना एक कंपनी डेट ले सकती है, कितना एक कंपनी के साथ रिस्क एसोसिएटेड है, क्योंकि उसको पता है कि बोरो कितना किया है, बोरो कितना किया है तो वो उससे क्या कैलकुलेट कर पाती है कि उसका रिस्क कितना है, एक कंपनी के कितना उसके साथ रिस्क एसोसिएटेड है, करेक्ट। तो ये क्या है, जो भी हमारे ये सारे इंटर रिलेटेड वेरिएबल्स हैं उनके बीच का रिलेशनशिप है लिवरेज। ठीक है, जितने भी हमारे इंटर रिलेटेड वेरिएबल्स हैं, मतलब सी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, फाइनेंशियल वेरिएबल, एक फाइनेंशियल वेरिएबल का दूसरे फाइनेंशियल वेरिएबल पर क्या इफेक्ट है, relationship between two inter related variables is generally means leverage. Clear है ये चीज बिल्कुल, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं एक बार लिवरेज क्या है। लिवरेज वो पोर्शन है फिक्स्ड कॉस्ट का जो एक कंपनी के रिस्क को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, ये एक ऐसी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी है जो बोरोड मनी से क्या किया जाता है, बोरोड मनी से ज्यादा से ज्यादा रिटर्न कमाने की स्ट्रेटजी है, ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट अवेल करने की स्ट्रेटजी है। ठीक है, ये एक ऐसी टेक्निक है जो कंपनी से जो रिस्क एसोसिएटेड है उसको इवेल्युएट करने में मदद करता है। और देखो लिखा हुआ है in general it refers to relationship between two inter related variables, मतलब एक ये रिप्रेजेंट करता है कि एक फाइनेंशियल वेरिएबल का दूसरे फाइनेंशियल वेरिएबल पर क्या इफेक्ट होने वाला है। I hope leverage बिल्कुल अच्छे से समझ में अभी आपको आ गया हो। ठीक है, क्लियर है ये चीज बिल्कुल। अब देखिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि which of the following is not commonly used measures of leverage in financial analysis.
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये बोल रहा है कि आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा लिवरेज का मेजर नहीं है। मतलब लिवरेज क्या होता है बच्चों, हमने अभी देखा रिस्क एसोसिएट कितना है कंपनी से वो देखता है, डेट टेकिंग कैपेसिटी को देखता है, ठीक है, कि एक कंपनी की डेट लेने की कैपेसिटी कितनी है। तो अब किसी कंपनी के साथ रिस्क कितना एसोसिएटेड है, ठीक है, इसको इवेल्युएट करने के लिए, लिवरेज को कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास डिफरेंट मेथड्स होते हैं लिवरेज के। क्लियर है? आपको ये बताना है कि इन चारों में से वो कौन सा मेथड नहीं है, operating leverage, financial leverage, combined leverage या फिर मैट्रिक्स लिवरेज। अब देखो, ये देखने के लिए हम पहले ये चार्ट समझते हैं, फिर आप बहुत आसानी से बता सकते हो इसका आंसर। ठीक है, देखो किसी भी कंपनी में दो टाइप की कॉस्ट होती हैं जो आप पहले से पढ़ते आ रहे हो, फिक्स्ड कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट। फिक्स्ड कॉस्ट क्या होती है? फिक्स्ड कॉस्ट वो कॉस्ट है कि जब कंपनी में कोई भी एक्टिविटी नहीं हो रही है, स्टिल वो कॉस्ट पे करनी ही पड़ेगी, वो कॉस्ट कंपनी को पे करनी ही पड़ेगी, बियर करनी ही पड़ेगी। It is a business expense that does not change regardless of the demand of a product. Product की डिमांड चेंज होती है, उससे फिक्स्ड कॉस्ट पर कोई असर नहीं पड़ेगा। रेंट है तो उसको पे करना ही पड़ेगा, राइट, इंटरेस्ट है तो उसको पे करना ही पड़ेगा। तो ये होती है फिक्स्ड कॉस्ट, जिसका एक्टिविटी नहीं भी है तो भी फिक्स्ड कॉस्ट होंगी ही होंगी। मगर वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है? वेरिएबल कॉस्ट वो कॉस्ट है जो वॉल्यूम ऑफ गुड्स के साथ चेंज होती है। अगर कोई एक्टिविटी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं हो रही है तो वेरिएबल कॉस्ट भी क्या रहेगी, जीरो रहेगी। क्लियर है? अब लिवरेज को पढ़ने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है हमारी fixed cost. If there is no fixed cost there will be no leverage. Keep this in your mind. अगर फिक्स्ड कॉस्ट नहीं है तो लिवरेज नहीं होगा, राइट। देखो तो अब फिक्स्ड कॉस्ट जब होती है तो इसके भी दो टाइप के होते हैं, ऑपरेटिंग फिक्स्ड कॉस्ट होती है और फाइनेंशियल फिक्स्ड कॉस्ट होती है। ठीक है, ऑपरेटिंग फिक्स्ड कॉस्ट क्या होती है? जो डे टू डे बिजनेस से रिलेटेड होती है, मतलब सैलरी पे करनी ही करनी है, रेंट पे करना ही करना है, ये ऑपरेटिंग बिजनेस से रिलेटेड है ना। सैलरी एम्प्लॉय आपके लिए डेली बेसिस पर काम कर रहे हैं, प्रोडक्शन में मदद करते हैं, रेंट पे करना ही करना है, ये सब क्या है, ऑपरेटिंग फिक्स्ड कॉस्ट। और फाइनेंशियल फिक्स्ड कॉस्ट क्या होती है कि प्रेफरेंशियल डिविडेंड देना है, डिबेंचर पर इंटरेस्ट पे करना है, ये क्या है, फाइनेंशियल फिक्स्ड कॉस्ट है। अगर ऑपरेटिंग फिक्स्ड कॉस्ट भी नहीं बियर कर पा रहा है कोई भी कंपनी तो ऑपरेटिंग रिस्क अराइज होता है। ठीक है, कि अगर फिक्स ऑपरेटिंग फिक्स्ड कॉस्ट भी नहीं बियर कर पा रहे, ऐसी कंडीशन आ रही है, या फिर ये देखने के लिए तो उसके ऑपरेटिंग रिस्क होता है, इसको इवेल्युएट करने के लिए आता है operating leverage. Operating risk calculate करने के लिए क्या होता है, ऑपरेटिंग लिवरेज। और उसी तरीके से अगर फाइनेंशियल फिक्स्ड कॉस्ट रिकवर नहीं हो पाती तो फाइनेंशियल रिस्क अराइज होता है, और फाइनेंशियल रिस्क कितना है इसको कैलकुलेट करने के लिए बच्चों होता है फाइनेंशियल लिवरेज।
क्लियर है? क्या होता है? फाइनेंशियल लेवरेज। ये बहुत क्लियर है अच्छे से। अब देखो, और जब आपको टोटल निकालना है कि टोटल कितना रिस्क है एक कंपनी के अंदर, तो आप क्या करते हैं? कंबाइंड रिस्क, फाइनेंशियल रिस्क और ऑपरेटिंग रिस्क का। उसी तरीके से अगर आपको इवेल्युएट करना है तो कैसे कैलकुलेट किया जाता है? कंबाइंड लिवरेज की मदद से। किससे? कंबाइंड लिवरेज की मदद से। क्लियर है? I hope अब आपको यहाँ से क्लियर हो गए हो कि तीन ही मेथड होते हैं लिवरेज कैलकुलेट करने के, operating leverage, fix, financial leverage और कंबाइंड लिवरेज। और ये बात बिल्कुल क्लियर है, अगर फिक्स्ड कॉस्ट नहीं होंगी तो ये कोई भी लिवरेज नहीं होगा। क्लियर है ये चीज बिल्कुल? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Which of the following is not commonly used measures of leverage in financial analysis? Operating, financial, combined तो होते ही हैं। आपका मैट्रिक्स, मैट्रिक्स लिवरेज इसका सही आंसर है। ये कोई फॉर्मूला, ये कोई मेथड नहीं है। क्लियर है ये चीज बिल्कुल? ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका financial leverage is also known as. Financial leverage को हम और क्या बोलते हैं? Trade on equity, break even point, operating leverage या नन ऑफ द अबव। देखो फाइनेंशियल लिवरेज क्या होता है? फाइनेंशियल रिस्क को कैलकुलेट करता है। फाइनेंशियल रिस्क क्या होता है कि डेट से, अ, इंटरेस्ट पे हुआ कि नहीं हुआ, प्रेफरेंशियल डिविडेंड पे हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। किस मोटिव के साथ फाइनेंशियल लिवरेज को देखा जाता है, क्यों बाहर से लोन बोरो किया जाता है पैसा, किस मोटिव के साथ? इस मोटिव के साथ कि ज्यादा से ज्यादा शेयर होल्डर्स की अर्निंग को इंक्रीज किया जा सके। लिवरेज का मतलब ही यही है ना कि अगर पैसा बोरो किया जा रहा है या फिर कुछ भी हो रहा है तो ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट उसके अवेल हो, ठीक है। तो जब फाइनेंशियल लिवरेज की बात होती है तो फाइनेंशियल लिवरेज में क्या बात होती है कि ज्यादा से ज्यादा शेयर होल्डर के रिटर्न को इंक्रीज करने की बात की जाती है यहाँ पर, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? ट्रेड ऑन इक्विटी भी कहा जाता है। ब्रेक इवन पॉइंट तो नो प्रॉफिट नो लॉस, ये तो होगा नहीं। ऑपरेटिंग लिवरेज, फाइनेंशियल लिवरेज को ऑपरेटिंग लिवरेज तो कह नहीं सकते, और नन ऑफ द अबव इसमें आंसर नहीं है। Trade on equity, financial leverage को क्या कहा जाता है? ट्रेड ऑन इक्विटी भी कहा जाता है। क्लियर है ये चीज बिल्कुल? तो A is the correct answer. इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। <clears throat> देखिए नेक्स्ट है आपका फोर्थ क्वेश्चन है कि there will be no operating leverage. Operating leverage नहीं होगा इफ, अगर a firm does not use fixed interest bearing debt in its capital structure. अगर एक firm fixed interest bearing debt नहीं इंक्लूड करेगी तो एक कंपनी में ऑपरेटिंग लेवरेज नहीं होगा। या फिर a firm does not have fixed cost in its cost structure. अगर एक फर्म में के कॉस्ट स्ट्रक्चर में फिक्स्ड कॉस्ट नहीं होगी तो ऑपरेटिंग लिवरेज नहीं होगा। या फिर a firm does not have preference share capital, preference share capital नहीं होगी तो फर्म में, अ, ऑपरेटिंग लेवरेज नहीं होगा, या फिर वेरिएबल कॉस्ट नहीं होगी तो ऑपरेटिंग लेवरेज नहीं होगा। अब आप इसका आंसर बहुत अच्छे से बता सकते हो क्योंकि जस्ट अभी पढ़ के आ रहे हैं हम लोग कि अगर फिक्स्ड कॉस्ट नहीं होगी कॉस्ट स्ट्रक्चर में तो कोई भी लेवरेज तो लेवरेज नहीं होगा। B will be the correct answer. Clear है ये चीज बिल्कुल। इसका सही आंसर होगा फिक्स्ड कॉस्ट। फिक्स्ड कॉस्ट नहीं होगी तो कॉस्ट कॉस्ट स्ट्रक्चर में अगर फिक्स्ड कॉस्ट नहीं होगी तो ऑपरेटिंग लेवरेज नहीं होगा। क्लियर है, अभी मैंने आपको बताया है प्रीवियस स्लाइड्स में। क्लियर, तो B will be the correct answer. Next question है combined leverage is is equals to is equals to combined leverage calculate करने का फॉर्मूला आपसे डायरेक्टली यहाँ पूछा गया है। कंबाइंड लेवरेज क्या होता है? जब आप पूरी कंपनी का एक साथ लेवरेज निकालते हो, मतलब operating as well as of financial. तो अगर मैंने आपको इस तरीके से बताया है तो आप इसमें से क्या आंसर लगाओगे? Financial leverage divide by operating leverage, operating leverage minus financial leverage, operating leverage plus financial leverage और operating leverage into financial leverage. अब क्योंकि मैंने आपको ऐसे बताया है एक साथ, तो आप स्वाभाविक बहुत ही अच्छे से आंसर लगा देंगे सी, राइट, जो कि हो जाएगा गलत। इसका सही आंसर है डी। क्या है? डी इसका सही आंसर है। Operating leverage into financial leverage will be the will equals to the combined leverage. याद रखना है, मल्टीप्लाई होगा। क्या होगा? मल्टीप्लाई होगा। Operating leverage multiply to financial leverage will gives you the combined leverage. Clear है ये चीज बिल्कुल। देखो इसके सभी फॉर्मूले को हम एक बार ध्यान से देख लेते हैं। ये पूरा आपका लिवरेज है, इस पेज में पूरा आपका लिवरेज है, जितना हम पढ़ चुके हैं इसको मिला के पूरा लिवरेज है, यहाँ पर समअप हो जाता है। ध्यान से आपको फॉर्मूले भी यहाँ पे क्लास में याद हो जाएंगे, ध्यान से देखेंगे आप। देखिए सबसे पहले ऑपरेटिंग लिवरेज निकालने का फॉर्मूला, ठीक है, सबसे पहले ऑपरेटिंग लिवरेज निकालने का फॉर्मूला। कैसे ऑपरेटिंग लिवरेज को कैलकुलेट किया जाता है? हर लिवरेज में दो चीजें हैं, एक ऑपरेटिंग लिवरेज, एक उसकी डिग्री, फाइनेंशियल लिवरेज उसकी डिग्री, उसी तरीके से कंबाइंड लिवरेज और डिग्री ऑफ कंबाइंड लिवरेज। देखिए ऑपरेटिंग लिवरेज निकालने का क्या फॉर्मूला है? Operating leverage is equals to contribution upon EBIT. अब ये कंट्रीब्यूशन कैसे निकलता है, ईबीआईटी कैसे निकलता है, वो मैं आपको आगे आने वाली क्लासेस में बताऊंगी, मगर फिलहाल ये देखना है आपको कि operating leverage is equals to contribution upon EBIT, ठीक है। अब आपको ये ध्यान रखना है कि ये ईबीआईटी कहाँ आ रहा है, earning before interest and taxes कहाँ आ रहा है।
जिस साइड EBIT आएगा, ये सिर्फ आपको याद कराने के लिए है, उसके जस्ट अपोजिट जब हम डिग्री कैलकुलेट करेंगे तो वो उसके जस्ट अपोजिट होगा। जैसे फॉर्मूले में क्या है, operating leverage is equals to contribution upon EBIT। EBIT is earning before interest and taxes, earning before interest and taxes, ठीक है। ये हो जाएगा आपका ऑपरेटिंग लेवरेज। अगर आप degree of operating leverage calculate करने जाओगे तो क्या करना है, EBIT यहाँ नीचे था, यहाँ EBIT ऊपर आ जाएगा। Percentage change in EBIT upon percentage change in sales. Sales क्यों? क्योंकि ऑपरेटिंग लेवरेज है, डे टू डे क्या करती है कंपनी, सेल करती है, तो सेल को इंक्रीज करने के लिए उसका मेन ऑपरेटिंग लेवरेज है। बेनिफिट कहाँ उठाएगा वो, सेल्स को ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज करना चाहता है, ठीक है। तो डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज में क्या होगा, EBIT ऊपर आ जाएगा, percentage change in EBIT upon percentage change in sales. Clear है ये चीज़ बिल्कुल। Operating leverage is equals to contribution upon EBIT, और EBIT क्योंकि नीचे है तो डिग्री में percentage change in EBIT upon percentage change in sales. अगर वहीं फाइनेंशियल लेवरेज की बात की जाए तो फाइनेंशियल लेवरेज कैसे कैलकुलेट होता है, यहाँ पे EBIT ऊपर आ जाएगा, ठीक है, यहाँ EBIT upon EBT, earning before interest and taxes upon earning before taxes, earning before interest and taxes upon earning before taxes. अब यहाँ पर EBIT ऊपर है तो डिग्री ऑफ फाइनेंशियल लेवरेज में कहाँ चले जाएगा, ये नीचे चले जाएगा, परसेंटेज चेंज इन EBIT, और ऊपर क्या आएगा, EPS। क्यों? क्योंकि फाइनेंशियल लेवरेज क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर होल्डर्स की अर्निंग को इंक्रीज करना, उनके रिटर्न्स को इंक्रीज करने के लिए है। तो percentage change in earning per share upon percentage change in EBIT। क्या याद रहा, percentage change in earning per share upon percentage change in EBIT। Clear? पहला ये मेन फॉर्मूला आप लोगों को याद करना ही पड़ेगा, operating leverage is equals to contribution upon EBIT, financial leverage EBIT upon EBT। और कंबाइंड लेवरेज क्या होता है वो तो हमने देख ही लिया, operating leverage into financial leverage. अब क्योंकि operating leverage into financial leverage होता है, मतलब ऑपरेटिंग लेवरेज क्या है, contribution upon EBIT into financial leverage क्या है, EBIT अपॉन EBT, ठीक है। तो यहाँ EBIT से EBIT कैंसिल हो जाएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए कंबाइंड लेवरेज क्या होता है और अगर आपके सामने ये फॉर्मूला लिखा हो contribution upon earning before taxes EBT, तो ये भी क्या है आपका कंबाइंड लेवरेज का फॉर्मूला है। क्लियर? क्योंकि कंट्रीब्यूशन अपॉन EBIT में अगर आप मल्टीप्लाई करोगे, देखिए।
अगर आप मल्टीप्लाई करोगे फाइनेंशियल लिवरेज को, मतलब E B I T upon E B T, तो E B I T E B I T cancel होकर सिर्फ कंट्रीब्यूशन अपॉन ई बी टी बचेगा। क्लियर है? एक फॉर्मूला तो ये है कि मल्टीप्लाई करके एक उनको अगर आप सॉल्व कर दोगे तो कंट्रीब्यूशन अपॉन ई बी टी भी आपका एक फॉर्मूला है। वहीं अगर डिग्री की बात की जाए तो डिग्री भी क्या होगी आपकी, मल्टीप्लाई हो जाएगी, इसमें भी E B I T E B I T आपका कैंसिल हो जाएगा, ऊपर ई पी एस बचेगा, नीचे सेल्स बचेगा, तो percentage change in E P S upon percentage change in sales. Clear है? I hope अब आपको सारे फॉर्मूले एकदम क्लियर हो गए, बहुत आसानी से आप इनको याद कर सकते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is the ratio of net operating income before fixed charges to the net operating income after fixed charges. Fixed charges मतलब फिक्स्ड कॉस्ट की बात हो रही है यहाँ पर, कहीं और मत खो जाना कि इंटरेस्ट या उसकी बात हो रही है, नहीं, फिक्स्ड चार्जेस मतलब फिक्स्ड कॉस्ट की बात हो रही है। इसमें बोला है कि ऊपर तो कुछ ऐसा आएगा जिसमें से अभी बिफोर फिक्स्ड कॉस्ट मतलब अभी फिक्स्ड कॉस्ट माइनस नहीं की गई है, और नीचे कुछ ऐसा आएगा जिसमें से फिक्स्ड कॉस्ट माइनस कर दी गई है। क्लियर है ये चीज़? तो ये किसका फॉर्मूला है? फाइनेंशियल लिवरेज का, ऑपरेटिंग लिवरेज का, कंबाइंड लिवरेज का या फिस्कल लिवरेज का? फिस्कल लिवरेज तो कुछ होता नहीं है। इन तीनों में से कोई इसका आंसर है क्या है? देखो अब इस टेबल की हेल्प से जो भी हमारे इस फॉर्मूले में ये यूज हुआ है, कंट्रीब्यूशन, EBIT, EPS, ये सब कैसे निकलता है ये हमको समझ में आ जाएगा। देखो सबसे पहले क्वेश्चन में हमको गिवन होता है सेल्स, ठीक है, ये अभी ध्यान नहीं देना आपको, ये जो लिखा हुआ है ये बिल्कुल ध्यान नहीं देना, वो मैं बताऊंगी क्या है। क्या सबसे पहले क्वेश्चन में गिवन होता है सेल्स। जब आप सेल्स में से सिर्फ और सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट को माइनस कर देते हो तो वो आपका निकल के आ जाता है कंट्रीब्यूशन, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कंट्रीब्यूशन कैसे निकलेगा, तो सेल्स में से अगर वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दी जाए तो क्या निकल आएगा, कंट्रीब्यूशन निकल के आ जाएगा। क्लियर है ये चीज बिल्कुल? अभी मतलब इसमें से फिक्स्ड कॉस्ट माइनस नहीं हुआ है। फिर जब इसमें से फिक्स्ड कॉस्ट माइनस हो जाती है तो क्या निकल के आ जाता है, earning before interest and taxes. जब कंट्रीब्यूशन में से EBIT को माइनस कर देते हैं तो क्या निकल के आ जाता है, earning before interest and taxes. और ऑपरेटिंग लिवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, contribution upon EBIT, contribution upon EBIT, मतलब यहाँ से लेके सिर्फ यहाँ तक की EBIT है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक की इंफॉर्मेशन हमें चाहिए ऑपरेटिंग लिवरेज को कैलकुलेट करने के लिए, इसलिए यहाँ से यहाँ तक एरो लगा हुआ है।
क्लियर है ये चीज़ बिल्कुल। अब एक बार पहले क्वेश्चन में देख लेते हैं क्या बोल रहा है। बोल रहा है कि ऊपर ऐसा आएगा जिसमें फिक्स्ड कॉस्ट अभी माइनस नहीं किए हैं, और फिक्स्ड कॉस्ट कहाँ माइनस नहीं किए हैं, बस कंट्रीब्यूशन जो निकला है वहाँ तक फिक्स्ड कॉस्ट अभी माइनस नहीं किए हैं, मतलब ऊपर क्या आएगा, कंट्रीब्यूशन आएगा। ठीक है, before fixed cost, before fixed charges, fixed charges अभी इस अर्निंग में से माइनस नहीं हुए हैं, इसका मतलब कंट्रीब्यूशन को हम और क्या बोलते हैं, net operating income before fixed charges. और फिर नीचे क्या आएगा, ऊपर तो कंट्रीब्यूशन आ गया, नीचे क्या आएगा, तो net operating income after fixed charges, fixed charges के बाद ऑपरेटिंग इनकम, मतलब फिक्स्ड कॉस्ट माइनस कर दी तो क्या बचा, ईबीआईटी बचा। क्या बचा, ईबीआईटी, मतलब अपॉन में क्या आ जाएगा, ईबीआईटी। और ये किसका फॉर्मूला है, ऑपरेटिंग लिवरेज का। किसका है, ऑपरेटिंग लिवरेज का। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, B will be the correct answer. Clear है ये तो, ये क्वेश्चन तो क्लियर है। अब देखो और देख लेते हैं। देखो फिर फाइनेंशियल लिवरेज का फॉर्मूला होता है EBIT upon EBT, right, EBIT upon EBT. तो ये ईबीटी कैसे निकलेगा, ईबीआईटी तो आ गया, तो सीधा सीधी बात है, before taxes, interest before interest and taxes, अब सिर्फ बिफोर टैक्सेस मतलब इंटरेस्ट माइनस हो जाएगा, बिफोर टैक्सेस बचेगा। और जब हम टैक्स भी माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा आपका, earning available, earning after tax. जब टैक्स के बाद अर्निंग आ जाती है तो जो भी प्रेफरेंशियल डिविडेंड है, जो भी शेयर होल्डर्स हैं उनको डिविडेंड पे होता है, वो सब पेमेंट के बाद जो अर्निंग बचती है वो फाइनली बचती है इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए। और जब आप इस अर्निंग को number of equity share holder से डिवाइड कर देते हो तो आपको अर्निंग पर शेयर मिल जाता है। ठीक है, और अर्निंग पर शेयर मिलने के बाद हमें सभी वो वैल्यूज मिल चुकी हैं जो हमको ऑपरेटिंग लिवरेज, फाइनेंशियल लिवरेज या कंबाइंड लिवरेज निकालने में मदद करेंगी। जैसे कंट्रीब्यूशन मिल गया, ईबीआईटी मिल गया, ईबीटी मिल गया और ईपीएस मिल गया। क्लियर है ये चीज़? ये आप टेबल नोट कर लो, ये टेबल आपको समझ में आ जाएगी, सभी फॉर्मूले इसी टेबल से बन जाएंगे। क्लियर है बिल्कुल। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is studied with the help of operating leverage? Operating leverage की मदद से हम कौन सा रिस्क पढ़ते हैं? Analysis of business risk, analysis of financial risk, analysis of production risk या फिर एनालिसिस ऑफ क्रेडिट रिस्क। देखो आपको पता होना चाहिए कि ऑपरेटिंग रिस्क को बिजनेस रिस्क भी कहा जाता है। ठीक है, और ऑपरेटिंग रिस्क को इवेल्युएट करने के लिए हम ऑपरेटिंग लिवरेज कर पढ़ते हैं, तो ऑपरेटिंग रिस्क को और क्या कहते हैं, बिजनेस रिस्क। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, A will be the correct answer. Financial risk के लिए तो फाइनेंशियल लिवरेज है, और प्रोडक्शन रिस्क और क्रेडिट रिस्क ऐसा रिस्क इसमें इंक्लूड नहीं होगा। ठीक है, क्लियर है ये चीज बिल्कुल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, A, analysis of business risk, A will be the correct answer.
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which formula is used to measure the degree of financial leverage? Financial leverage की डिग्री को कैलकुलेट करने के लिए कौन सा फॉर्मूला यूज होगा? तो हम अभी ऑप्शन नहीं देखेंगे, सीधे आप पहले ये बता दो सीधे सीधे फाइनेंशियल लिवरेज निकालने का फॉर्मूला क्या होता है। वो होता है EBIT अपॉन EBT। तो मैंने अब आपको बताया था कि अगर डिग्री निकालने की बात की जाए तो आप सबसे पहले देख लेंगे कि EBIT यहाँ कहाँ है, ऊपर है, तो यहाँ आ जाएगा परसेंटेज चेंज इन EBIT। ऊपर क्या आएगा, फाइनेंशियल लिवरेज की बात हो रही है, मतलब किसको इंक्रीज करना है, किन, किस पर फोकस है, अर्निंग पर शेयर पर, मतलब ऊपर आ जाएगा परसेंटेज चेंज इन EPS। अब देख लो ये किसमें है, लो परसेंटेज चेंज इन करके ही एक ही उसमें है, percentage change in EPS upon percentage change in EBIT। C will be the correct answer. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, a firm has sales of rupees 10 lakh, sales 10 lakh की है, वेरिएबल कॉस्ट 7 लाख की है and fixed cost is rupees 2 lakh and debt rupees 5 lakh. At 10% rate of interest, the operating leverage of the firm will be. ठीक है, ऑपरेटिंग लिवरेज इसका मतलब आपको कैलकुलेट करना है। तो ऑपरेटिंग लिवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, कंट्रीब्यूशन अपॉन EBIT। कंट्रीब्यूशन कैसे निकालते हैं, सेल्स में से माइनस कर देते हैं वेरिएबल कॉस्ट को। सेल्स कितनी दी हुई है, 10 लाख, वेरिएबल कॉस्ट कितनी दी हुई है, 7 लाख। अगर आप 10 में से 7 को माइनस कर दोगे तो 3 लाख क्या निकल के आ गई आपकी, ये आ गई आपकी कंट्रीब्यूशन। ठीक है, आपको सिर्फ जितनी चीज़ों की ज़रूरत है वही कैलकुलेट करेंगे। अब आपको नीचे क्या निकालना है, ऑपरेटिंग लेवरेज निकालने के लिए EBIT। EBIT कैसे निकालते हैं, कंट्रीब्यूशन में से फिक्स्ड कॉस्ट और माइनस कर दो, EBIT निकल के आ जाएगा। फिक्स्ड कॉस्ट कितना दिया हुआ है, 2 लाख, तो EBIT कितना हो जाएगा, 1 लाख। कितना हो जाएगा, 1 लाख। तो कंट्रीब्यूशन तो आपका हो गया 3 लाख और ये, अ, EBIT हो गया 1 लाख। क्लियर है? तो इसका मतलब डेट 5 लाख 10% इंटरेस्ट, इसका यहाँ पे कोई म-, मतलब नहीं है। फाइनेंशियल लेवरेज निकालना होता तो हम देखते हैं, यहाँ मगर इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, 3 लाख लाख सारे जीरो कट जाएँगे तो ये क्या बचेगा, 3 बचेगा और इसका सही आंसर हो जाएगा D will be the correct answer. Clear? चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is the distribution of profits of a company among its shareholders. ये कोई ऐसा कॉन्सेप्ट है जो क्या करते हैं, कंपनी के प्रॉफिट्स को शेयर होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है? कंपनी जो प्रॉफिट अर्न करती है उसको जो शेयर होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है उसे रिटेन्ड अर्निंग्स कहा जाता है। रिटेन्ड अर्निंग्स तो वो होती है जो कंपनी रिटेन कर लेती है, अपने पास रख लेती है, ठीक है, तो रिटेन अर्निंग्स तो नहीं होगा। डिविडेंड, इंटरेस्ट या none of the above. Interest तो वो होता है जो बोरोड अमाउंट पे दे, पे किया जाता है। क्या होता है? बी इसका सही आंसर है। कंपनी के प्रॉफिट्स में से जब शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है तो उसे कहा जाता है in the form of dividend, उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? B will be the correct answer. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है विच, अब हम लोग, आप लोग ध्यान दो तो लिवरेज के क्वेश्चन से, लिवरेज अब हमारा खत्म हो गया है, अब हम यहाँ से जो टॉपिक हमारा शुरू हो रहा है वो डिविडेंड और डिविडेंड डिसीजंस के बारे में बात होगी यहाँ पर। क्लियर है? चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is scrip dividend, मतलब इसमें से किसको स्क्रिप डिविडेंड भी कहते हैं। ये क्वेश्चन है आपका टाइप्स ऑफ डिविडेंड में से, टाइप्स ऑफ डिविडेंड में से ये क्वेश्चन है आपका। देख लेते हैं which of the following is scrip dividend. पहला है कैश डिविडेंड, दूसरा है स्टॉक डिविडेंड, बॉन्ड डिविडेंड और प्रॉपर्टी डिविडेंड। इन चारों डिविडेंड को अब हम पहले समझेंगे, फिर आप लोग बताएंगे कि स्क्रिप डिविडेंड किसको कहते हैं, ठीक है। हालांकि हम समझेंगे तो ये बहुत क्लियर हो जाएगा आपको कि इसका आंसर क्या है, मगर एक बार अब सभी टाइप्स ऑफ डिविडेंड को हम लोग देख लेते हैं। देखो, एक होता है हमारा प्रॉपर्टी डिविडेंड, एक होता है स्टॉक डिविडेंड, एक होता है बॉन्ड डिविडेंड जिसको स्क्रिप डिविडेंड भी कहते हैं, एक होता है कैश डिविडेंड और एक होता है लिक्विडेटिंग डिविडेंड। क्लियर है? बहुत इजी है। देखो, प्रॉपर्टी डिविडेंड का मतलब ये होता है कि कंपनी जब अपने शेयर होल्डर्स को in the form of asset pay करती है, ठीक है, जब dividend in the form of asset देती है तो उसे कहते हैं प्रॉपर्टी डिविडेंड। ये इंडिया में एस्टेब्लिश नहीं है, ठीक है। दूसरा होता है स्टॉक डिविडेंड। स्टॉक डिविडेंड का मतलब है कि जब कंपनी शेयर होल्डर्स को क्या करती है, डिविडेंड किस फॉर्म में पे करती है, उनको और न्यू शेयर्स को इशू कर देती है फ्री में, तो वो क्या करती है, उसे कहा जाता है स्टॉक डिविडेंड, जब वो डिविडेंड के रूप में और नए शेयर्स को इशू कर देती है एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को। क्लियर? फिर आता है आपका बॉन्ड डिविडेंड। बॉन्ड डिविडेंड को ही स्क्रिप डिविडेंड कहा जाता है। जब कंपनी के पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ मनी नहीं होता है क्या पे करने के लिए in the form of dividend, तो कंपनी क्या करती है, प्रोमिसरी नोट के जरिए में या फिर बॉन्ड में उनको एक बॉन्ड इशू कर देती है कि वो आगे आने वाली डेट में डेट पर उतना अमाउंट पे कर देंगे, ठीक है। बस छोटा सा डिफरेंस ये है कि बॉन्ड जो होते हैं वो जनरली लॉन्गर पीरियड के लिए और स्क्रिप जो है वो जनरली शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए, दोनों ही मगर क्या है, कंपनी के लिए लाइबिलिटी है। प्रॉमिस किया गया है कि आगे चल के आपको वो डिविडेंड जो है वो पे कर दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है cash dividend. Cash dividend is most common और पॉपुलर टाइप ऑफ डिविडेंड, जिसमें कैश के फॉर्म में डिविडेंड को सभी शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है directly to their bank accounts. Clear? और लास्ट है लिक्विडेटिंग डिविडेंड। लिक्विडेटिंग डिविडेंड का मतलब होता है कि जब company at the time of winding up जो भी शेयर होल्डर्स ने अपनी ओरिजिनल कैपिटल लगाई होती है उस कैपिटल को ही वापस कर देना at the time of wrap up, बंद होने के टाइम पर, उसे कहा जाता है लिक्विडेटिंग डिविडेंड। क्लियर है? आई होप सभी डिविडेंड आपको क्लियर होंगे। अब अगर आपसे इसमें से पूछा जाए कि स्क्रिप डिविडेंड किसे कहते हैं तो आप आराम से बता देंगे इसका सही आंसर है सी, बॉन्ड डिविडेंड। और आपको ये भी पता है कि कैश, स्टॉक और प्रॉपर्टी डिविडेंड क्या होते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is dividend irrelevance theory. अब आपको ये बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से डिविडेंड इररेलेवेंस थ्योरी कौन सी है। जैसे हमने कैपिटल स्ट्रक्चर की थ्योरी पढ़ी थी, उसमें भी रेलेवेंट और इररेलेवेंट थी। रेलेवेंट का मतलब ये था कि इफेक्ट करता है वैल्यू ऑफ द फर्म को, और इररेलेवेंट का मतलब ये था कि नहीं करता। उसी तरीके से सेम है आपका डिविडेंड डिसीजन में, ठीक है। अब आप पहले समझ लेते हैं फिर आंसर देंगे। सेम है डिविडेंड डिसीजन में। डिविडेंड डिसीजन क्या है कि जब कंपनी प्रॉफिट अर्न करती है तो उसको उस प्रॉफिट में से कितना प्रपोर्शन अपने पास रखना है as in the form of retained earnings, और कितना proportion in the form of dividend उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है। ये जब डिसीजन लेती है तो उसे कहा जाता है डिविडेंड डिसीजन। इसकी जब थ्योरीज आई हैं, इसको भी मेनली टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, रेलिवेंट थ्योरी और इररेलेवेंट थ्योरी। रेलिवेंट थ्योरी क्या है? रेलिवेंट थ्योरी वो थ्योरी है जिसमें कहा गया है कि यस, जो डिविडेंड डिसीजन है, आप जो भी डिविडेंड डिसीजन लेते हो डिस्ट्रीब्यूट करने का या नहीं, वो अफेक्ट करता है शेयर होल्डर की वेल्थ को और वैल्यू ऑफ द फर्म को, ठीक है। मगर इररेलेवेंट थ्योरी कहती है कि नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप चाहे पैसा रख लो अपने पास, चाहे डिस्ट्रीब्यूट करो नहीं करो, शेयर होल्डर की वेल्थ पर, वैल्यू ऑफ द फर्म पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। क्लियर? तो रेलिवेंट थ्योरी किसने दी है? वॉल्टर अप्रोच और गॉर्डन अप्रोच, दो अप्रोच है जो दोनों ही रेलिवेंट हैं, मतलब कहती हैं कि डिविडेंड अगर पे किया है या नहीं किया है फर्क पड़ेगा। मोदिग्लियानी मिलर अप्रोच कहती है कि पे किया है नहीं किया है कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर है ये चीज़ बिल्कुल? तो अगर अब आपसे पूछा जाए कि इसमें से डिविडेंड इररेलेवेंस थ्योरी कौन सी है, डिविडेंड इररेलेवेंस तो आपने क्या देखा, सिर्फ एक ही है यहाँ पर, वो क्या है? Modigliani Miller approach. B will be the correct answer. ठीक है, वॉल्टर और गॉर्डन जो है वो रेलिवेंस थ्योरी में आते हैं।
क्लियर है ये चीज़ बिल्कुल? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Walter the firm should retain the profits if. Walter के अकॉर्डिंग, अब वॉल्टर ने एक रेलिवेंस थ्योरी दी है, ठीक है, वॉल्टर अप्रोच दिया है डिविडेंड डिसीजन का। तो वॉल्टर क्या कहता है, वॉल्टर की थ्योरी के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या सही है, अ, मतलब, अ, फर्म को, the firm should retain the profits, firm को प्रॉफिट को रिटेन कर लेना है, मतलब रिटेन्ड अर्निंग्स रख लेनी है अपने पास। कब? कब? जब retain return is greater than cost, या फिर return is is equals to cost, या फिर return is less than cost, या फिर नन ऑफ द अबव। देखो इसका सही आंसर होगा वॉल्टर अप्रोच जो है वो बात करता है कि मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर्स जो है, शेयर्स की जो मार्केट वैल्यू है वो डायरेक्टली डिपेंड करती है किस पर, जो डिविडेंड पे किया है या नहीं किया है उस पर। और ये किसके बीच के रिलेशनशिप की बात है, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न और कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ठीक है, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न और कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो डिविडेंड डिसाइड हुआ है या नहीं हुआ है वो किस पर डिपेंड करेगा, रिटर्न पर और कॉस्ट ऑफ कैपिटल पर, और डिविडेंड के ऊपर डिपेंड करता है market value of shares. Clear है इतनी बात? अब देखो तो डिविडेंड किस कंडीशन में डिस्ट्रीब्यूट होगा और किसमें नहीं होगा। देखो डिपेंड किस पर करता है, रिटर्न और कॉस्ट पर। तो इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप को हम देखते हैं कैसे, कि अगर रिटर्न ज़्यादा होगा कॉस्ट से, अगर रिटर्न ज़्यादा है कॉस्ट से तो क्या किया जाएगा, हंड्रेड परसेंट रिटेन किया जाएगा। अगर आप इस चीज़ को पढ़ोगे नहीं तो आप लोग सोचोगे रिटर्न तो ज़्यादा आ रहा है तो ऑब्वियसली डिविडेंड पे, पे कर देंगे। नहीं, वॉल्टर ने कहा है कि अगर रिटर्न कॉस्ट से ज़्यादा है, रिटर्न अच्छा मिल रहा है तो हंड्रेड परसेंट उसको रिटेन कर लिया जाएगा। क्यों? फर्दर ग्रोथ के लिए, फर्दर पैसा लगाने के लिए। रिटर्न अच्छा है तो उसको रिटेन करके और पैसा लगाया जाए और उससे अर्न किया जाए, ठीक है। तो इसलिए इस केस में क्या होगा, अगर रिटर्न ज़्यादा है तो हंड्रेड परसेंट रिटेन कर लिया जाएगा और कुछ भी डिविडेंड के रूप में नहीं दिया जाएगा। क्लियर? वहीं अगर रिटर्न कॉस्ट के बराबर है <clears throat> तो ये इनडिफरेंट पॉइंट है, मतलब कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे आप डिविडेंड पे करो या अ, अ, किसी भी पॉइंट पर रिटेन कर लो, पे करो, फर्क नहीं पड़ेगा। हर पे आउट रेशियो यहाँ पर ऑप्टिमम होगा, every pay out ratio will be optimum, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मगर अगर रिटर्न कम है कॉस्ट से, ठीक है, इतना रिटर्न नहीं आ रहा है, तो कंपनी सोचेगी जब इतना रिटर्न नहीं आ रहा है तो पैसा रिटेन करके उसमें और पैसा लगा के क्या फ़ायदा, तो उससे अच्छा वो लोग क्या करते हैं, हंड्रेड परसेंट डिविडेंड की तरह पे कर देते हैं, हंड्रेड परसेंट डिविडेंड की तरह पे कर देते हैं। क्लियर है? ये तीनों पॉइंट समझ में आए। अब इसकी कुछ अजम्पशंस होती हैं कि ये सिर्फ इंटरनल फाइनेंसेस को यूज़ करता है, रिटर्न और कॉस्ट ऑफ कैपिटल कांस्टेंट है।
कांस्टेंट अर्निंग पर शेयर है, परपेचुअल लाइफ है और फ्लोटेशन कॉस्ट और ट्रांजैक्शन कॉस्ट नहीं है। क्लियर? तो अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि कंपनी रिटेन कर लेगी पूरा पैसा, प्रॉफिट को रिटेन कर लेगी कब? जब उसके पास रिटर्न ज़्यादा होंगे। अब देखो इसका मतलब इसका आंसर क्या है? ए इसका सही आंसर है। जब रिटर्न ज़्यादा होंगे तो हंड्रेड परसेंट रिटेंशन होगा, जब रिटर्न बराबर होंगे तो सभी पॉइंट्स जो है वो ऑप्टिमम है। क्लियर? इनडिफरेंट पॉइंट है ये। और जब रिटर्न कम होंगे तो dividend pay out ratio hundred percent होगा। क्लियर? तो इसका सही आंसर क्या है? A will be the correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is true about Gordon's relevance theory? Gordon की जो रेलेवेंस थ्योरी है उसके लिए सही स्टेटमेंट है। ठीक है, पिछले में हमने वॉल्टर पूरा पढ़ लिया, अब ये क्वेश्चन हमें बताएगा कि गॉर्डन थ्योरी क्या कह रही है। ठीक है, <coughs> सॉरी, देख लेते हैं ऑप्शंस फिर। देखो फर्स्ट ऑप्शन है if R is greater than K, अगर रिटर्न ज्यादा है तो गॉर्डन कहते हैं कि फर्म को डिस्ट्रीब्यूट तो कर, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना चाहिए, जैसे वॉल्टर कहता है बिल्कुल डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना, पूरा रिटेन कर लो। मगर क्या गॉर्डन ऐसा कहते हैं कि रिटेन तो करो, ज्यादा अर्निंग ज्यादा प्रपोर्शन जो है उसको रिटेन कर लो और छोटा अमाउंट डिविडेंड के रूप में डिस्ट्रीब्यूट कर दो। क्लियर है? मतलब डिविडेंड में डिस्ट्रीब्यूट तो करना है मगर बहुत छोटा अमाउंट, बाकी जो है वो मैक्सिमम अर्निंग जो है उसको रिटेन कर लेना है। फिर अगर R is equals to K, तो वॉल्टर क्या कहता है कि हर पॉइंट ऑप्टिमम है, कुछ भी रखो। मगर गॉर्डन कहते हैं कि there is no optimum dividend pay out ratio, मतलब जब रिटर्न कॉस्ट के बराबर होगा तो कोई भी optimum pay out dividend pay out ratio नहीं है। और अगर return is less than cost, अगर रिटर्न कॉस्ट से कम है तो जो ऑप्टिमम डिविडेंड पे आउट होगा वो हंड्रेड परसेंट होगा। इस केस में हंड्रेड परसेंट डिविडेंड पे कर दिया जाएगा। देखो बच्चों ये सभी सही हैं, D is the correct answer. ठीक है, ये तीनों ही पॉइंट जो है वो गॉर्डन कहते हैं, इनको आप नोट भी कर सकते हैं। वॉल्टर के हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ लिए और गॉर्डन के हमने इस क्वेश्चन में पढ़ लिए। क्लियर है ये चीज बिल्कुल? ठीक है, गॉर्डन का एक बार हमने पॉइंट्स तो पढ़ लिया, अब अजम्पशंस और मॉडल देख लेते हैं। अजम्पशंस इसके मेन ये हैं कि ये पूरी इक्विटी फर्म है, कोई भी एक्सटर्नल फाइनेंसिंग इसमें नहीं होती है। Retained earnings is the, the only source of financing investment programme. Investment programme को फाइनेंस करने का सिर्फ और सिर्फ रिटेन्ड अर्निंग ही एक जरिया है। दूसरी चीज, the rate of return on the firm's investment R is constant. जो रेट ऑफ रिटर्न है वो कांस्टेंट है।
फर्म की परपेचुअल लाइफ है, रिटेंशन रेशियो, रिटेंशन रेशियो को बच्चों याद रखना बी से डिनोट किया जाता है, बी, बी से डिनोट किया जाता है रिटेंशन रेशियो को, ठीक है। तो जो रिटेंशन रेशियो है वो एक बार डिसाइड हो जाता है तो उसके बाद कांस्टेंट रहता है और इसलिए जो ग्रोथ रेट है वो भी कांस्टेंट रहती है। ग्रोथ रेट को <clears throat> किससे डिनोट किया गया है? बी आर से। किससे डिनोट किया गया है? बी आर से डिनोट किया गया है। क्लियर है ये चीज बिल्कुल। और उसके बाद the cost of capital of the firm remains constant and it is greater than the growth rate. और यहाँ पर ये अजम्पशन है कि जो कॉस्ट है वो हमेशा ग्रोथ रेट से ज़्यादा रहेगी। क्लियर। और यहाँ पर कोई भी फ्लोटेशन और ट्रांजैक्शन कॉस्ट नहीं होती और कॉर्पोरेट टैक्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है the dividend pay out ratio is is equals to. Dividend pay out ratio निकालने का क्या फॉर्मूला है? सीधा सीधा क्वेश्चन ये पूछ रहा है। Dividend per share divided by EPS, dividend per share divided by face value per share, dividend per share divided by market value per share, cost of capital plus dividend yield. देखो याद रखना है आप लोगों को कि डिविडेंड पे आउट रेशियो जो है, डिविडेंड पे आउट रेशियो जो है वो क्या है? बहुत आराम से DPS upon EPS, that's it. Dividend per share upon earning per share बताएगा हमें कि डिविडेंड पे आउट रेशियो कितना है। क्लियर है ये चीज बिल्कुल? क्या फॉर्मूला है? Dividend per share divided by earning per share. और एक और फॉर्मूला होता है इसका वन माइनस रिटेंशन रेशियो, मतलब वन माइनस बी, बी से रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब प्रॉफिट के कितने पार्ट को आपने रिटेन कर लिया, अगर आप उसको वन में से माइनस कर दोगे तो आपका क्या निकल के आ जाएगा? डिविडेंड जितना आपने डिस्ट्रीब्यूट किया है वो निकल के आ जाएगा, डिविडेंड रेशियो निकल के आ जाएगा। तो अगर आप इस क्वेश्चन में से देखेंगे तो इसका सही आंसर क्या है? Dividend per share divided by EPS, earning per share, A will be the correct answer. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per MM model, Modigliani model, if the dividend is declared the market price per share will. अब देखो मोदिग्लियानी जो मॉडल है, मोदिग्लियानी मिलर अप्रोच है, वो क्या है? इरेलीवेंस थ्योरी है। मतलब ये थ्योरी कहती है कि चाहे डिविडेंड डिक्लेयर हो या ना हो, वैल्यू ऑफ द फर्म पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। <clears throat> वैल्यू ऑफ द फर्म पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि अगर डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया गया है तो market price per share, market price per share क्या होगा? इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा, या कांस्टेंट रहेगा, या नन ऑफ द अबव। देखो तो अब अगर, अगर मैंने आपको बता दिया इररेलेवेंस थ्योरी है, कोई वैल्यू ऑफ द फर्म पर इफेक्ट नहीं पड़ता, तो शायद आप इसका आंसर रिमेन्स कांस्टेंट लगा दें। मगर मैंने कहा है वैल्यू ऑफ द फर्म पर इफेक्ट नहीं पड़ता, समझते हैं इसको, क्या बात हो रही है। मोदिग्लिआनी मिलर अप्रोच कहती है कि डिविडेंड पॉलिसी का कोई भी इफेक्ट पड़ता नहीं है वैल्यू ऑफ द फर्म पर, ठीक है। मतलब market price of the share increase होंगे, डिक्रीज होंगे, मगर एक टाइम पर वो क्या हो जाएगा, सेट ऑफ हो जाएगा, ठीक है। बिफोर आफ्टर पेमेंट करने के बाद वो क्या हो जाएगा, सेटअप हो जाएगा, मगर कुछ टाइम के लिए तो उस पर कुछ ना कुछ चेंजेस होगा, वो हम समझते हैं कैसे। देखो, पहला प्रपोजिशन है व्हेन डिविडेंड्स आर पेड, जब डिविडेंड पे किए जाएँगे। अगर देखो जब डिविडेंड पे किए जा रहे हैं तो कंपनी की गुडविल अच्छी हो रही है, राइट, गुडविल इंक्रीज हो रही है, गुडविल इंक्रीज हो रही है तो उसके जो शेयर्स की वैल्यू है, मार्केट प्राइस जो वैल्यू है, जो शेयर्स की वैल्यू है वो इंक्रीज हो जाएगी। अगर एमपीएस मार्केट प्राइस जो है <clears throat> शेयर्स की वो इंक्रीज हो जाएगी तो उसके बाद जो इंक्रीज शेयर को अब कम लोग खरीदेंगे, प्राइस बढ़ चुकी है तो कम लोग खरीद पाएँगे। क्या लोगों का स्ट्रेटजी होती है, कम प्राइस पर खरीदें, ज़्यादा प्राइस पर सेल आउट कर दें। तो जब ज़्यादा प्राइस हो गए हैं तो उस पर लोग कम खरीदेंगे, तो जो भी बेनिफिट हुआ यहाँ पर कि मार्केट प्राइस पर शेयर इंक्रीज होने से जो भी कंपनी को बेनिफिट हुआ वो सेट ऑफ हो जाता है। किससे? जो भी एडिशनल शेयर्स होने थे वो इशू नहीं होते हैं, उनका number of additional shares decline हो जाता है, कम हो जाता है, क्योंकि मार्केट प्राइस पर शेयर इंक्रीज हो गया है। तो यहाँ पे जो बेनिफिट हुआ था वो यहाँ के लिमिटेशन से सेट ऑफ हो गया, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे अल्टीमेटली क्या हुआ, कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। डिविडेंड पे करने के बाद मार्केट प्राइस पर शेयर इंक्रीज तो हुए, मगर आफ्टर पेमेंट के बाद अल्टीमेटली जो है वो, अ, सेम पॉइंट पर आ गए और कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। क्लियर? वहीं अगर डिविडेंड पे नहीं किए जाएँगे तो कंपनी डिविडेंड पे नहीं कर रही है तो अच्छी वैल्यू नहीं होगी उसकी, तो मार्केट प्राइस पर शेयर क्या होंगे, डिक्रीज हो जाएँगे। अगर अगर शेयर की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग खरीदेंगे, तो जो लॉस यहाँ पर हुआ वो यहाँ के बेनिफिट से सेट ऑफ हो गया। क्लियर है? तो फिर से मार्केट प्राइस उसी पॉइंट पर आ गया और वैल्यू ऑफ द फर्म पर इफेक्ट नहीं पड़ा। क्लियर है ये चीज़ बिल्कुल? तो अगर आपसे क्वेश्चन कह रहा है कि डिविडेंड डिक्लेयर किए हैं मतलब कंपनी अच्छा काम कर रही है, मतलब मार्केट प्राइस पर शेयर क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। इसका सही आंसर होगा A will be the correct answer. Clear है? I hope कि ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the view that distant dividends would be discounted at a higher rate than near dividends is held by. ये क्वेश्चन कह रहा है कि वो कौन सी थ्योरी है जिसमें ये कहा जाता है कि डिस्टेंट डिविडेंड्स को हायर रेट्स पे डिस्काउंट किया जाएगा, मतलब जो डिविडेंड हमको काफ़ी दिनों बाद मिलने वाले हैं, जिनका पता नहीं है, उनको <clears throat> लोग ज़्यादा भाव नहीं देंगे जितना नियर डिविडेंड्स अभी जो हमको डिविडेंड मिलने वाला है उसको देंगे, राइट। मतलब जैसे टाइम वैल्यू ऑफ मनी में भी आपने पढ़ा था कि आज जो आपके पास पैसा है उसकी वैल्यू ज़्यादा है, ठीक है। नियर डिविडेंड्स जो है उसको इन्वेस्टर्स प्रेफर ज़्यादा करेंगे, क्योंकि अगर कोई कंपनी बोल रही है कि दस साल बाद आपको डिविडेंड दिया जाएगा, तो क्या भरोसा दस साल बाद मिलेगा कि नहीं मिलेगा, दस साल तो बहुत हो गए। अगर कोई कंपनी उसके ही कंपैरिजन में, उसी के कंपटीशन में कोई और कंपनी है जो बोल रही है हम कल या फिर एक महीने बाद, दो महीने बाद, छः महीने बाद, एक साल बाद, दस साल से तो बहुत कम है, तो इन्वेस्टर किसको प्रेफर करेगा? उस कंपनी को प्रेफर करेगा जिससे डिविडेंड उसको पहले मिल रहा है। नियर डिविडेंड्स को जल्द पहले प्रेफर किया जाता है। तो ये कहती है आपकी बर्ड इन हैंड थ्योरी, जो डिविडेंड आपके हाथ में है, जो अभी आपके पास है, बर्ड इन हैंड आर्ग्यूमेंट। क्योंकि ये तीनों तो हमने पढ़ लिया, इन तीनों में तो ऐसी कोई बात नहीं हो रही है, ये बात होती है the bird in hand theory में। और ये किसने दी है? ये गॉर्डन ने ही रिवाइज करके एक आर्ग्यूमेंट दिया है, बर्ड इन हैंड आर्ग्यूमेंट, ठीक है। बर्ड इन हैंड थ्योरी किसने दी है? मायर एंड गॉर्डन ने ही दी है, जिसने रिस्क और अनसर्टेनिटी को अपने मॉडल में कंसिडर किया है, ठीक है। रिवाइज किया अपने डिविडेंड मॉडल को और रिस्क और अनसर्टेनिटी को कंसिडर किया और कहा कि इन्वेस्टर्स रिस्क अवर्स होते हैं, मतलब रिस्क लेना नहीं चाहते। क्लियर है ये चीज़ बिल्कुल। और रिस्क को अवॉइड करने के लिए वो क्या करते हैं तो उनको जो अभी जो प्रीमियम, अभी जो डिविडेंड मिल रहा है, अभी जो अभी नियर फ्यूचर में जो डिविडेंड मिल रहा है उस पर वो ज़्यादा पैसा लगाने को तैयार हो जाएंगे, इररिस्पेक्टिव ऑफ जो बाद में उनको डिविडेंड मिले। क्लियर है? तो पहला प्रेफरेंस क्या है उनका कि जो पहले उनको डिविडेंड मिल रहा है, बर्ड इन हैंड थ्योरी, जो अभी उनके हाथ में है, पास में है। क्लियर है ये चीज़ बिल्कुल। Bird in hand theory I hope आपको समझ में आ गया हो। याद रखना है, मायरन गॉर्डन ने दिया है, रिस्क अनसर्टेनिटी को कंसिडर किया है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is true. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? अब आपके डिविडेंड डिसीजंस के क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं, अब हम कर रहे हैं वर्किंग कैपिटल के क्वेश्चंस। क्लियर है ये चीज बिल्कुल? वर्किंग कैपिटल के हम क्वेश्चंस कर रहे हैं। वर्किंग कैपिटल में ये हमारा पहला स्टेटमेंट है कि gross working capital refers to the capital invested in the total asset of an enterprise. क्या ये स्टेटमेंट सही है? बिल्कुल नहीं, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। ग्रॉस वर्किंग कैपिटल बिल्कुल सही बात है कि टोटल होती है, मगर वर्किंग कैपिटल भी लगा है। अगर सिर्फ ग्रॉस कैपिटल होती तो आप कहते टोटल एसेट में, अगर ग्रॉस वर्किंग कैपिटल है मतलब शॉर्ट टर्म कैपिटल, मतलब टोटल करंट एसेट्स।
टोटल करंट एसेट्स में जो इन्वेस्ट होगा वो होगी आपकी ग्रॉस वर्किंग कैपिटल। ठीक है, टोटल एसेट में तो फिक्स्ड एसेट्स भी आ जाते हैं, फिक्स्ड एसेट्स तो वर्किंग कैपिटल में आएंगे नहीं, तो gross working capital is total current asset, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है। फिर आता है net working capital is the excess of current liabilities over current assets. मतलब ये बोल रहा है कि नेट वर्किंग कैपिटल का जब हम कैलकुलेट करते हैं तो करंट लाइबिलिटीज को करंट एसेट्स में से, करंट लाइबिलिटीज में से करंट एसेट्स को माइनस करते हैं। ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है क्योंकि जो सही फॉर्मूला है वो है current assets minus current liabilities. Clear है? दूसरा, तीसरा स्टेटमेंट है every business concern should have excessive working capital. हर बिजनेस में बहुत ज़्यादा वर्किंग कैपिटल होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। एक sufficient amount of working capital होना चाहिए क्योंकि उसको अपने डे टू डे ऑपरेशंस देखने हैं। लास्ट है net working capital is the excess of current assets over current liabilities. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि net working capital is equals to current assets minus current liabilities. इसका अगर आपसे पूछा जाए सही स्टेटमेंट क्या है तो डी इसका सही है। मतलब अगर ग्रॉस की बात की जाए तो टोटल करंट एसेट आएंगे, नेट की बात की जाए तो करंट एसेट्स में से करंट लाइबिलिटीज को आप माइनस कर दोगे तो नेट वर्किंग कैपिटल जो आपके हाथ में बचा। क्लियर है? चलिए तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी। और नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है as per which one of the following approaches, इनमें से किस अप्रोच के according a firm finances a part of its permanent working capital with short term financing. Permanent working capital का भी जो, जो है पार्ट जो है वो शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग से किया जाता है। <clears throat> देखिए जो वर्किंग कैपिटल होती है ना उसको भी दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, परमानेंट वर्किंग कैपिटल और टेम्परेरी वर्किंग कैपिटल। ठीक है, परमानेंट वर्किंग कैपिटल वो होती है जो हर स्टेज में हर पॉइंट पर उसको मेंटेन करके चलना ही है। जब कोई फिक्स्ड <clears throat> खर्चा आ जाएगा, जब कोई ऐसा खर्चा है जो परमानेंट वर्किंग कैपिटल में से थोड़ा सा लॉन्ग टर्म है तो उसमें से वो पैसा लिया जाएगा, in the time of emergency इसको बचा के रखा गया है। मगर और ये टेम्परेरी होता है जो डे टू डे ऑपरेशंस के लिए शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग के लिए यूज होता है। मगर ये बोल रहा है कि वो कौन सी अप्रोच है जिसमें परमानेंट वर्किंग कैपिटल में से भी पैसा निकाल के किसमें यूज किया जाता है, शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग के लिए। मतलब ये तो यूज हो ही रहा है मगर ये भी यूज कर लिया गया है। तो वो कौन सा होता है, मैचिंग अप्रोच, कंजर्वेटिव, एग्रेसिव या फिर ट्रेडिशनल अप्रोच। पहले हम इन सभी अप्रोच को समझते हैं, फिर आप इसका आंसर बहुत आसानी से लगा पाएंगे।
देखिए तो अप्रोचेस ऑफ वर्किंग कैपिटल क्या है? वर्किंग कैपिटल सबसे पहले तो वो अमाउंट है जो day to day operating expenses को कवर करने के लिए यूज किया जाता है। क्लियर है? इसमें तीन अप्रोचेस आते हैं, the conservative approach, the matching approach and the aggressive approach. देखो कंजर्वेटिव अप्रोच क्या होता है? कंजर्वेटिव, बहुत कंजर्वेटिव है वो, मतलब बहुत पैसे को बचाना चाहता है, कंजूस मान लीजिए एक तरीके से आप। ये क्या कर रहा है? और कंजर्वेटिव अप्रोच किसकी है? वर्किंग कैपिटल की है, तो वो वर्किंग कैपिटल को बहुत बचाना चाहता है। मतलब it says the entire investment in current asset should be financed from long term sources. मतलब जो भी शॉर्ट टर्म के भी खर्चे हैं वो भी किससे किए जाएँ? लॉन्ग टर्म से किए जाएँ, ठीक है। और शॉर्ट टर्म को भी क्या किया जाए? पूरी तरीके से बचा के रखा जाए, ठीक है। शॉर्ट टर्म को पूरी तरीके से वो क्या कर रहा है? कंजर्वेटिव, पूरी तरीके से बचा के रख रहा है, ठीक है। इमरजेंसी पर्पसेस के लिए यूज किए करेगा वो, ठीक है। शॉर्ट टर्म के खर्चे भी किससे कर रहा है? लॉन्ग टर्म से। वो उसे कहते हैं कंजर्वेटिव अप्रोच। मतलब वर्किंग कैपिटल को छेड़ ही नहीं रहा, शॉर्ट टर्म को पूरी तरीके से बचा के रखा, ठीक है। मैचिंग अप्रोच बोलता है कि जिस टाइप का खर्चा है उसी टाइप के कैपिटल में से वो खर्च होना चाहिए। वर्किंग कैपिटल का है तो वर्किंग कैपिटल का होगा, परमानेंट टाइप का है तो परमानेंट में से होगा, फिक्स टाइप का है तो फिक्स में से होगा। मैचिंग बोलता है कि जिस टाइप का खर्चा है उस टाइप के खर्चे में से ही वो खर्च होना चाहिए। फिर आता है अग्रेसिव अप्रोच। अग्रेसिव अप्रोच इतना है कि वो उसको नहीं परवाह, कंजर्वेटिव का जस्ट अपोजिट, कि जितनी भी शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग है वो तो शॉर्ट टर्म से कर ही दो, साथ ही साथ में थोड़ा सा लॉन्ग टर्म से भी ले लो, परमानेंट वर्किंग कैपिटल से भी ले लो अपने पैसे को करंट एसेट्स में खर्च करने के लिए। मतलब पूरा शॉर्ट टर्म तो जो शॉर्ट टर्म है वो तो यूज किया ही किया है, मतलब मगर साथ में परमानेंट वर्किंग कैपिटल के पार्ट को भी यूज किया है, उसे कहते हैं अग्रेसिव अप्रोच। क्लियर है? और ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि firm finances a part of its permanent working capital. Permanent working capital से भी उसने अपनी short term financing, short term financing की है, ठीक है। मतलब वर्किंग कैपिटल तो एग्जॉस्ट कर ही ली, long term permanent working capital को भी उसने यूज किया है। ये क्या हो जाती है आपकी अग्रेसिव, मतलब वो बचाना नहीं चाह रहा। इस केस में रिस्क ज्यादा होता है क्योंकि वर्किंग कैपिटल इसने मेंटेन नहीं की, और कंजर्वेटिव में रिस्क कम होता है क्योंकि ये पूरी की पूरी वर्किंग कैपिटल को अपने पास बचा के चल रहा है। क्लियर है ये चीज बिल्कुल, ठीक है। और मैचिंग अप्रोच जिस टाइप का खर्चा है उसी टाइप के कैपिटल में से वो खर्च किया जाएगा, एडिशनल अप्रोच कुछ नहीं होता, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a source of working capital. Working capital का इसमें से कौन सा सोर्स नहीं है? मतलब जिसकी मैच्योरिटी डेट एक साल से ज्यादा होगी वो वर्किंग कैपिटल का सोर्स नहीं होगा। कमर्शियल पेपर वर्किंग कैपिटल का सोर्स है, इसकी एक मैच्योरिटी पीरियड एक साल तक, एक साल से कम होती है।
बैंक ओवरड्राफ्ट बिल्कुल आपका वर्किंग कैपिटल का है। Discounting of bill, bills of exchange, ये भी तीन महीने छः महीने, ये भी वर्किंग कैपिटल का है, एक साल से कम होती है या एक साल तक होती है। अनसिक्योर्ड टर्म लोन्स आपका वर्किंग कैपिटल का नहीं है, इसकी पाँच साल तक मैच्योरिटी पीरियड होता है। अनसिक्योर्ड टर्म लोन्स आपका वर्किंग कैपिटल का सोर्स नहीं है। D will be the correct answer. Clear? Next question है, working capital management is concerned with. Working capital management क्या है? Management of capital, raising of funds for day to day operation, ये सही है। Proper management of cash arises in day to day operation, ये भी सही है। तो जब बी और सी सही है और ऑल ऑफ द अबव का ऑप्शन है तो उसमें सबसे अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा D will be the correct answer. मतलब मैनेजमेंट ऑफ कैपिटल भी सही होगा। हालांकि अगर मैनेजमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल होता तो that will be more appropriate, मगर ये दोनों सही हैं तो अब सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट आंसर डी ही होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, working capital is also known as block capital. ये तो हमने लास्ट क्लास में देखा है कि ब्लॉक कैपिटल किसको कहते हैं? फिक्स्ड, फिक्स्ड कैपिटल को ब्लॉक कैपिटल कहते हैं, क्योंकि वो लार्ज अमाउंट हमारा ब्लॉक हो चुका है। वर्किंग कैपिटल को हम रिवॉल्विंग कैपिटल कहते हैं, बिल्कुल सर्कुलेटिंग कैपिटल भी कहते हैं, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा D. B, both B and C will be the correct answer. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, when the current assets exceed the current liabilities, the working capital is. जब current assets current liabilities से ज़्यादा होंगी, मतलब करंट एसेट ज़्यादा है, करंट लाइबिलिटीज कम है, तो जो हमारा वर्किंग कैपिटल है वो क्या होगा? पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, कोई इफेक्ट नहीं होगा, नन ऑफ द अबव। अगर आपको ऐसे क्वेश्चंस में कंफ्यूजन होता है तो आप सीधे देख लिया करो। वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला क्या होता है? Current assets minus current liabilities. अगर करंट एसेट ज़्यादा होंगे, मान लीजिए बहुत छोटा अमाउंट हम अज्यूम कर लेते हैं, करंट एसेट्स दस रुपए के हैं, करंट लाइबिलिटीज कम है, तो मतलब फाइव रुपीज़ की, तो टेन में से फाइव गए फाइव, ये तो पॉजिटिव ही आ रहा है आंसर, ठीक है। अगर मगर करंट एसेट्स कम होते, मतलब मान लीजिए कि करंट एसेट्स हमारे सात होते और करंट लाइबिलिटीज हमारी टेन होती, तो सेवन में से टेन जाएगा माइनस थ्री, तो नेगेटिव बचता। मगर क्वेश्चन बोल रहा है कि करंट एसेट्स ज़्यादा हैं तो वर्किंग कैपिटल क्या होगा आपका? पॉजिटिव होगा। A will be the correct answer. Clear है? कोई भी डाउट हो तो तुरंत वैल्यू रख के आप अपने आप देख लिया करो, ठीक है, क्लियर हो जाएगा बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the maturity sources of funds should match the nature of assets to be financed. This approach is known as. Question बोल रहा है कि जिस टाइप का सोर्स है, जिस टाइप का पैसा लगाना है, उसी टाइप के एसेट में से पैसे को लगाया गया है। मतलब जिस टाइप के एसेट में जिस टाइप का खर्चा है उसी टाइप के कैपिटल में से, उसी टाइप के खर्चे में से उस पैसे को निकाला गया है। क्लियर है? मतलब शॉर्ट टर्म टाइप का खर्चा है तो शॉर्ट टर्म कैपिटल से ही लिया गया है, लॉन्ग टर्म टाइप का है तो लॉन्ग टर्म कैपिटल से ही लिया गया है। वो अप्रोच कौन सी होती है?
Aggressive, matching, conservative, none of the above. वो अप्रोच होती है बी, मैचिंग अप्रोच। ठीक है, पढ़ चुके हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का कि the matching approach of working capital is also known as. Matching approach को हम और क्या बोलते हैं? Trade off approach, conservative approach, ये तो नहीं बोलेंगे, ये तो अलग टाइप ही है। हेजिंग अप्रोच और all of the above. All of the above भी नहीं होगा क्योंकि कंजर्वेटिव अप्रोच नहीं है, ये हम श्योर हैं। तो ट्रेड ऑफ और हेजिंग में से कोई अप्रोच होगा। इसका सही आंसर है students C, the hedging approach. क्यों? क्योंकि मैचिंग अप्रोच बोलता है कि सेम टाइप के फंड में से सेम टाइप के नेचर ऑफ एसेट को क्या किया जाएगा, फंड किया जाएगा। ठीक है, ये चीज़ क्लियर है। तो हेजिंग अप्रोच क्यों बोलते हैं? हेजिंग का मतलब होता है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, ठीक है, रिस्क से बचाना। तो मैचिंग अप्रोच जब जिस जैसे short term finance, short term कोई खर्चा है तो शॉर्ट टर्म कैपिटल से लिया, लॉन्ग टर्म है तो लॉन्ग टर्म कैपिटल से लिया, तो एक तरीके से किसी भी तरीके को रिस्क अराइज होने से ये रोक रहा है, राइट। तो इसलिए इसको हेजिंग अप्रोच का भी कहा जाता है। सी इसका सही आंसर। क्लियर है? तो ये था हमारी आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। आई होप कि आपको आज की पूरी क्लास बहुत अच्छी लगी हो, अच्छे से आपके सभी कॉन्सेप्ट लिवरेज से लेके डिविडेंड डिसीजन से लेके वर्किंग कैपिटल तक आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई हों। ठीक है, चलिए, तो अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, इसी सीरीज़ की नेक्स्ट पार्ट में आप लोगों से मुलाकात होगी। चलिए, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए।